हालो एस्टुडेंट निर्वेवान वन यूटुब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं एस्टुडेंट इस वीडियो में बात करेंगे इंडियन वाइल का रिफेंडि डिविजन में आपके क्या-क्या डोकॉमेंट वेरिफिकेशन के समय कौन-कौन से डोकॉ बात करेंगे पहला दूसरा बात करेंगे कि आपका स्लेबस क्या होगा इसमें ठीक है रिफेंडि डिविजन का इसका स्लेबस क्या होगा स्लेबस ठीक है स्लेबस और कितना टाइम लगेगा इसमें सारा कुछ इसमें बात करेंगे निगेटिव मार्किंग रहता या नहीं र जो मतलब का आने का खर्चा औरắng nolds्ः से आप तरेवल कर रहे हैं तो सप्रेड टवीडि recipe देडिया जाएगा तो आपको प्रोसेस होगा केसे अप लेंगे ठीक है और इसको क्या क्या प्रोसेस करना पड़ेगा तो यहां पे शज़्यों चीप यह पוצ Organic लेकिन आप लोग पूरा वीडियो देखेगा तभी समझ में आएगा नहीं तो फिर समझ में नहीं आएगा ठीक है तो चलिए स्टाट करते हैं वीडियो को तो अभी तक जो भी चैनल पर नहीं हो इस्टुडेंट है फिलीच चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि कोई भ बात कर लेते हैं यहां पर जिसे कि देखे आयो सी अल रिफाइंट डिवीजन का मेरे पास नूरिफिकेशन का प्रोस्पेक्टर है ठीक है यहां पर डेट बगरा देख सकते हैं अक्टूबर में आया था और यहां पर देखेंगे अलग-अलग ट्रेड का दिया हुआ हुआ ठीक है इसमें जो रिफाइंट डिवीजन में भराया था यह बीसी कंडिटेट भी भर सकते थे 12 कंडिटेट भी इटिया कंडिटेट भी तो यहां पर सारा कुछ इसमें सब डिस्कस करेंगे ठीक है और जैसे कि नीची आएंगे स्कॉल करते हुए पहले बात कर लेते हैं ड देखेंगे तो डोकुमेंट भरिफिकेशन के समय देखें क्या क्या लगेगा आपको यहां पर देखें लिखा हुआ है कंडिडेट इस्टेड ऑन दे बेसिस ऑफ देयर पोजिशन और इन डा मेरिट लिस्ट एन सब्जेक्ट तो नमबर ऑफ सीट्स इन रिस्पेक्टिव या डिस्सिप्लीन शेल भी कॉल दोकुमेंट प्रिफिकेशन दिफ फूवाइंग और इसके साथ में आपको फोटो कोपी भी लेके जाना इसका ठीक है एक से दो को फोटो कोपी सब कराएंगे एक से दो फोटो कोपी और सब का सेल्फ एटेस्टेट करेंगे यह निए अप आपने से सब कोंपी पे जितना फोटो कोंपी होगा सब पे signature और date डाल देंगे ठीक है तो यहां पर यही लिखा हुआ है उसके बाद बात करते हैं उसके बाद बात करते हैं कि आपका document क्या क्या लगेगा original document ठीक है यहां तक समझ गए original document में पहला बात करेंगे तो 10th ठीक है 10th pass का जो matriculation certificate issued by the concerned education board as per the proof of date of birth ठीक है यहीं आपका 10th का सरा document लगेगा 10th का क्या क्या लगेगा बात करें तो आपका admit card पहले ले लिजीगा original admit card उसके बाद provisional certificate ठीक है provisional certificate उसके बाद mark sheet ले लिजीगा ठीक है mark sheet तो यह तीनों document आप साथ रखेंगे ठीक है अगर certificate original बनके आ गया है तो लेके चल जाएंगे या तो provisional certificate ले ले लेंगे या admin card या mark sheet ठीक है यह 10th का था अब उसके बाद बात करेंगे कि यहां पर अगर 12th आप किये हैं जिसे बहुत सारे student क्या करते हैं 10th करके diploma कर लेते है ठीक है और वो Iocl का form apply किये हैं और बहुत सारे student होएंगे कि 10th करके 12th भी किये होंगे तब जाके diploma किये होंगे ठीक है 10th भी किये होंगे 12th किये होंगे अप्लस diploma किये है ठीक है तो यहां पर अगर 12th आपके पास है तो 12th का भी mark sheet सारकुछ ले लिजेगा 12th का भी admin card ले लि ठीक है यह team document तो यह 10th और 12th का complete हो गया ठीक है अगर आप ITI student है तो यहां पर वही लिखा हुआ है यहां पर देखिए class 12th यह final ITI issued by NCBT, SCBT यह graduation यह diploma certificate issued by the respective board and authority ठीक है यह आप 12th किये हैं तो वह सारा ले ले लेंगे अगर ITI किये हैं तो ITI का भी सारा document आपको लेके जाना प certificate होता है, mark sheet होता है, हर एक semester का सब का ले लेंगे ठीक है और यहां पर जो भी character certificate है सब आपको college सी मिल जाएगा तो वह सब भी बनवाके लेके जाना पड़ेगा ठीक है अगर graduation की है तो graduation का भी सारा certificate लेके जाना है और diploma की है तो diploma का भी diploma का बता दें आपको special कि diploma में क्या क्या certificate लगेगा अगर diploma की है आप लोगता है, diploma ठीक है तो diploma हम आपको क्या लेना है पहले तो सारा semester का mark sheet ले लेंगे, mark sheet हो गया उसके बाद आपका final certificate ले लेंगे, final certificate सब लोग रखेंगे, उसके बाद final certificate हो गया ठीक है, final certificate लेने के बाद, आप migration ले लेंगे, ठीक है, अगर PLCR आपको college से मिल जाता है, PLC बगएर लेंगे, PLC ठीक है, PLC मतलब polytechnic living certificate और character certificate ले लेंगे, college से आपको बना के दे देगा, ठीक है, तो यह सारा document आप साथ में रखेंगे, ठीक है, यह हो गया, यह diploma का जितना थ सब यह आपको लगेगा, ठीक है, उसके बात, बात करेंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर यह लिखा हुआ है, यहाँ पर यह लिखा हुआ है, यह लिखा हुआ है, लेकिन diploma student के लिए, उसके, जो final certificate बनके आता है, final mark sheet जो बनके आएगा, six semester, या हर इक semester का CGPA लिखा रहाता है, तो आप ले लेंगे, उसी से काम चल जाएगा, ठीक है, हर इक semester का mark sheet, उसके बात, यहाँ पर दिया गया है, इस वो देखिए, certificate maintaining, the date of application of result from the principal of the pole technique या school college institute, where the 12th या ITI या graduation या diploma course, if applicable, ठीक है, तो यहाँ पर वही बोड़ा है कि अगर, जो भी last या 12th या ITI किये हैं, आप या diploma या graduation किये हैं, तो उसका क्या ले लेंगे, आप certificate ले लेंगे, उसका final certificate, जिसे यहाँ पर बात करें, अगर diploma का, तब PLC होता है, पोल्टेक्निली बेस certificate, फिर graduation का, जो final pass करेंगे, तो उसका भी certificate देता है, तो इसी तरह से 12th का ले लेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर सारा document यह आपको लगेगा, उसके बाद यहाँ पर बात करेंगे, कि फिर 6th नमर में, SCST, Disability Certificate, या OBC Non-Criminal Certificate, ठीक है, तो यह तो समझ गए, कि आपको जो भी, ठीक है, यहाँ तो समझ गए, कि डिप्लोमा करके हैं, तो PLC, पोल्टेग्नी लिविंग सेटिफिकेट, जो लिविंग सेटिफिकेट, यानि मिलनी, आप लिविंग सेटिफिकेट लेंगे, ठीक है, गर्जिशन किये हैं, तो वहाँ से भी लिविंग सेटिफिकेट, और 12th रिजर्बेशन चाहते हैं तो आपको सेस्टी ठीक है अब खुरम बरने बक्त अगर आप कैटेग्री डाले हैं तो उसका आप का सेटिफिकेट भी लगेगा यहां पे ठीक है तो का सेटिफिकेट आप कांस लेंगे सेंट्रल से लेबल से बना के लेग जाएंगे तो यहां पे आप क्या करेंगे सेंट्रल लेबल से बना लेंगे तो आपका सेफ रहेगा तो उसके बाद यहां पे देखेंगे सेटिफिकेट इन डुमेस्टिक डेटा इंट्री ऑपरेटर असकील सेटिफिकेट उसमें लगता था तो वहां पे आपको बोल रहा है कि सेटिफिकेट ले लेंगे तो यहां पे यह में में डॉकुमेंट है है यही आपको लगने बाला है तीक है मेंल है अगल अगर आप डुम्द सेाख डुल की लेंगे थांग है अगर चुथ तक यह का लेंगे और ब की सेटिफिकेट में आपको डुकुमेंट ऐन ct उसके बाद यह हो जाएगा और मेडिकल मेडिकल तो आपका IOCAL के तरफ से ही क्या जाएगा ठीक है वहाँ पर डॉक्टर रहता है आपको जांस किया जाएगा उसके बाद मेडिकल आपका बन जाएगा ठीक है तो यहाँ पर जितना डोकुमेंट से रिलेटेट हो गया सारत discuss कर लिए हैं लोग अब बात करेंगे syllabus तो देखिए यहां पर syllabus ठीक है syllabus में diploma student के लिए बात करेंगे तो आपका syllabus में क्या रहेगा यहां पर देखेंगे selection methodology में तो इस तरह कोई update नहीं दिया है कि आपका क्या-क्या syllabus बस रहेगा ठीक है और लेकिन मेरा जो experience है जो पीछली exam मैंने दे चुका हूँ दूसर बेसिस पर आपको बताऊंगा यहां पर देखेंगे लिखा हुआ है ठीक है यहां पर सिर्फ लिखा है कि आपका देखें selection shall be return test and two hour duration बस यही सब लिखा हुआ है और यहां पर board आया कि देखेंगे तो return test will be conducted on objective type multiple choose question consisting of four options with one correct answer यहनी चार option के साथ objective type question रहेगा mcq उसको में आपको एक option चूज करना रहेगा ठीक है तो यहां पर देखें मैं लिख लेवर्स के बारें बात करेंगे न predictions के लिए तो आपका जो 75% कोश्चन रहेगा वो technical सेerlich little रहेगा 1300amadil जो रहेगा 55K ौश्चन आपका लेटरज से रहेगा एक मैं पत्ब्ला सेले गार बनने टेकीज रहेगा थीक्जाई तो 75 कोश्चन सब के लिए common रहता है ठीक है तो 25 question में आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा तो सबसे ज़्यादा जो देखने को मिलेगा math ठीक है math plus reasoning यही दो subject सबसे ज़्यादा रहेगा math और reasoning यह 25 question लगबग आपका समझे कि 22 से 21 question जो है math और reasoning रहेगा और 2-3 question जो है आपको सबसे ज़्यादा कौन से सब्जेक्ट से जाएगा तो यहां पर थोड़ा सा यह दूर सब्जेक्ट के बारे में बता देते हैं सबसे ज़्यादा जो आएगा mathl में fluid mechanics से आएगा ठीक है अगर आप mechanical student है तो आपका सबसे ज़्यादा आएगा किसे fluid mechanics से दूसरा आएगा यह पहला हो गया fluid mechanics से सबसे जाएगा कोशन रहेगा दूसरा बात करेंगे तो thermal engineering से रहेगा ठीक है thermal engineering ठीक है तीसरा बात करेंगे फुलूर मेकैनिक्स हो गया thermal engineering हो गया उसके बात करेंगे तो आपका हो गया रहेगा ठीक है mechanics of solid mechanics of solid उसके बाद tom रहेगा ठीक है theory of machine ठीक है तो यह सब subject ज्यादा dominant करेगा उसके बाद बाद की other subject है उसे थोड़ा कम question आएंगे ठीक है और लेकिन fluid और thermal से सबसे ज्यादा question रहेगा यह यह था syllabus मैंने syllabus कर दिया diploma student के लिए गर्जशन और other student के लिए बात करें तो उसका syllabus मुझे भी नहीं पता है ठीक है तो मेरे पास जो भी syllabus मुझे पता था उसका मैंने बता दिया और बात करेंगे कि negative marking तो negative marking ऐसे नहीं रहता है इसमें ठीक है no negative marking रहता है ठीक है तो आप चाहिए तो सारा सारा question जो attempt करके आईए कोई दिकत नहीं है ठीक है अगर मैंने तो यहां पर बता दिया no negative marking लेकिन फिर भी आप लोग एक बार confirm होने के लिए जैसे ही आपको वहां पर question मिलेगा ठीक है आपका जो exam होगा offline ही होगा ठीक है आप admin card एक बार देख लेजेगा पीछले बार जो होता था exam offline ही होता था ठीक है तो आपका जो question मिलेगा उसमें लिखा रहेगा आपका एक टूपेज पहले वला जो होता है उसमें लिखा रहेगा कि negative marking है की नहीं है ठीक है तो ऐसे तो मुझे जहां तक लगता है कि negative marking नहीं हो रहेगा क्योंकि पीछले जितना भी exam हुए है इस बार भी आकर आप देख लीजिएगा एक बार एक जाम में बैठते साथी एक बार confirm हो जाएगा की है की नहीं है ठीक है तो यहां पे जो था यानि maximum जो रहता है कि negative marking नहीं ही होगा ठीक है जो पिछले साल का experience है और पिछले साली बहुत सारे exam दिये हैं और apprentice का भी दिये ह तो इसमें negative marking नहीं था तो यहां तक समझ गए कि negative marking है या नहीं है तो no negative marking है ठीक है यहां तक सबको clear हो गया और लेकिन फिर भी आपको एक बार बता देना चाहता हूँ का confirm होने के लिए आपको जैसी question मिलेगा तो एक बार जरूर आप देख लीजिएगा ठीक है ऐसी negative marking नह रूट की होंगे तुम्हां पर लिखा हुआ है देखें यहां पर और स्टेशन सस्ट प्व्ड कंडिएट विल विल इलिजिबल फॉर दे अप दे सकेंड कलास रेल या और नरी बस एर टू एंड फ्रो बाइद शॉटेस्ट रूट बिट्मिन दा प्लेस आप दा मेलिंग एक्च्वल प्लेस ऑफ दे जनरी एंड प्लेस ऑफ दे रिटन टेस्ट ठीक है यानि जहां पर आप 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 आपको जिसी समय फॉरम भरे होंगे तो वहां पर आप से मांगा गया होगा नियरेस्ट रेलवे अस्टेशन बताइए ठीक है तो जो भी अस्टेशन अगर आपका कोई अधर अस्टेशन यानि आपका जो एक्जाम पढ़ता है कोई अधर जगाव पढ़ता है तो वहां पर जाएंगे तो यहीं पर लिखा है कि और अस्टेशन ठीक है यानि जो भी अस्टेशन दिया है उससे दूसरे अस्टेशन के लिए जा रहे हैं तो उस student को मिलेगा यहां पे और SC ST PWD candidate को मिलेगा तो यहां पे वही लिखा हुआ है को आपको यहां पे जो maximum मिलेगा second class तक मिलेगा ठीक है second class तक railway या कोई ordinary bus में जाते हैं तो आपको bus का जो ticket मिलता है या second class का जो ticket कटाएंगे उसको आप रखेंगे ठीक है यहां पे जो दिया गया है कि आपका जो count किया जाएगा ठीक है आने जाने का दोन तरब का पे समलेगा यहां पे लिखा हुआ है फिर two and pro ठीक है आने और जाने का पे समलेगा और shortest route को count करेगा ठीक है आप ऐसे नहीं कि आप घुमते घुमते गया है तो उसका count नहीं होगा जो shortest distance होता है जिसे कि आप मलेजे पतना में है आप पतना से जा रहे हैं आप दिल्ली तो पतना से दिल्ली का जो shortest route है railway route का यह यह बस का route जो है वो आपका यहां पर count किया जाएगा उसी अनुसर से आपको पैसा दिएगा ठीक है तो आप में लिए आप टिकट जो कटाएंगे वो टिकट को रखेंगे आप देखी यहां पर आगे क्या लिखा हुआ है written test sorry यहां पर देखेगा उसके बाद लिखा हुआ है whichever is less and subject to submission of TA claim ठीक है TA claim from with rail ticket bus ticket and copy of the car certificate in the format prescribed TA claim format can be download from the www.icl.com ठीक है यह इस साइट पर जाएंगे और TA claim format वहां से download करेंगे ठीक है तो इसका जो यह official site है इस पर जाएंगे और TA claim format आपको download करना पड़ेगा उस format को आपको क्या करेंगे भरेंगे और उसके साथ जो ticket या bus ticket या railway ticket लिए हैं उसको print out करा लेंगे और उसको उसके साथ attach कर देंगे और cast certificate अपना ले लेंगे ठीक Central Level का जल्दी से बना लिए ठीक है अगर Central Level से नहीं बनता है तो State Level का लेके जाईएगा लेकिन महाँ जो मांगा जाएगा आपको से Central Level का ही मांगा जाएगा ठीक है तो यहां तक समझ गए कि आपको TA के लिए साते हैं तो आपको क्या क्या करना पड़ेगा बस टिकट या रेल टिकट जो भी कटा है उसको ले लेंगे और यहां पर टीए क्लैम फॉर्मिट आप डाउनलोड करेंगे इसका जो ऑफिशल साइट है उसको डाउनलोड करने बाद उसको फिल करेंगे फॉर्म को और बस टिकट या रेल टिकट को उसके साथ एटेज करेंगे और का से होना चाहिए सिलींबर से होना चाहिए थीक है तो यह था पूरा वीडियोओ इसमें मैंने चर्चा कर दिया डॉकवेंन क्समा क्या डॉकवियो मैं रागे गा ठीक है और इसमें घिसके बाद आपका ठीजका कर दीए अगर चैनल पर नियू स्टुडेंट है चैनल सब्सक्राइब करके रखिए ताकि कोई भी अपडेट आ रहेगा जोब से रिलिटर तो आपको सबसे पहले मिल जाएगा थैंक्यू